दोस्तों अक्सर बॉलिवूट की फिल्मों में देखने को मिलता है कि जब किसी एक्टर और एक्ट्रेस को प्यार होता है तो वो ना धर्म देखते हैं और ना ही जात और ना ही उम्र और ना ही स्टेटस और प्यार कर बैठते हैं अब तक फिल्मों में ये बात काफी जादा च तो इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बॉलिवुट इंडस्ट्री की उन्हीं अभी नेत्रियों से रूबरू कराएंगे जो कम उमर के सितारों को डेट करने के बाद आज उन्हीं के साथ शादी रचा कर खुशाल जीवन बिता रही है नमबर पाच अमरिता सिं थी तो दोनों के बीच 13 साल के उम्र का फासला था इसी वज़ा से तो सियफ अली खान और अमरिता सिंग की शादी जादे दिनों तक नहीं टिक पाई नमबर चार एस्वरिया राय यूं तो एस्वरिया राय का फैर सलमान खान और विवेग अबरोय के साथ रहा लेकिन दोनों के साथ ही उनका रिस्ता आगे तक नहीं चल पाया पर एस्वरिया राय ने साल 2007 में एक्टर्स अभीशेक बच्चन से शादी की जिनके साथ आजी खुशाल जीवन बिता रही है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि एस्वरिया राय अभीशेक बच्चन से तीन साल की बड़ी है जिहां तीन साल की बड़ी पर इसके बावजूद भी दोनों के प्यार में कभी भी उम्र का फासला नहीं आया नमबर तीन अनुशका शर्मा सुल्तान और रबने बनादी जोडी जैसी कई फिल्मों में काम करके मशूर होने वाली आदाकारा अनुशका शर्मा इस लिष्ट में तीसरे नमबर पर शामिल होती है जो अपने पती से उम्र में बड़ी है जिहां साल 2017 में किरकेटर विराट के साथ शादी रचाने वाली अनुशका शर्मा विराट से करीब 6 महीने बड़ी हैं क्यूंकि जहां अनुशका शर्मा का जन 1 मई 1988 को हुआ था तो वहीं विराट का जन 6 महीने बाद 5 नवंबर 1988 को हुआ था बॉलिवूड इंडस्ट्री के टॉप एक्ट्रेस में से एक है प्रियंका चोपड़ा जिन्होंने इन्ही सितारों की तरह अपने से कम उम्र के सक्ष्ट को डेट किया और आगे चल कर साधी रचा ली जी हां जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इन्होंने जिस निक जोनस से शा चादी चादी के बंदन में भनने वाली कैटीना कैफ भी इस सूची में स्टामिल होती है जो विकी कोशल से पास साल की बड़ी है जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि विकी के साथ शादी के बंदने वाली कैटीना कैफ तकरीबन विकी से पास साल बड़ी है पर इसके बावजूद विकी और कैटीना कैफ में बेहती जादा प्यार है तो दोस्तों आपको इन अभी नेत्रियों में से किस अभी नेत्री के बारे में जानकर हैरानी हुई हमें कॉमेंट करके जरूर बताए और साथ ही बॉलिवूड इंडस्टी से जुड़ी ऐसी और भी लेटेट्स खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले